नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विशाल लामदिब और मैं आज आप सभी को करवाने वाला हूँ SSE CGL का 11 सेट आपको solve करवाने वाला हूँ मैत का जिसमें हम देखने वाले हैं आज के हमारे सांदार कुशन यह हमारा आज का 11 सेट इससे पहले मैं आपको 10 सेट complete करा चुका हूँ इससे पहले हमारे 10 सेट complete हो चुके हैं और यह हमारा 11 सेट है यह conduct हुआ था हमारा 18 जोलाई 73 को यह सेट conduct हुआ था ये जो एक्जाम आप दे रहे हो कोई भी एक्जाम हो उसमें सबसे ज़्यादा कोशन पूछे जाते हैं तो वो पूछे जाते हैं SSC PYQ से ये एक्चुली में SSC की previous year bank है ये question bank है SSC की जहां से वो question पूछती है अगर आप बात करोगे सबसे ज़्यादा किसी जगह की जहां से question पूछे जाते हैं तो वो है SSC की previous year question इसलिए आपको ये question जरूर करना एंड तक वीडियो देखना है सारे एक इशारे question स्वाल करना है ताकि आपको अच्छा score मिल सके आपके exam में जिस भी exam की अप तयारी कर रहे हैं इसमें आप अच्छा score कर पाँ main में आपको सिखाऊंगा इसमें smart approach कि आप question को कैसे कैसे जल्दी से जल्दी कर सको आप question को कैसे कैसे आप कर सकते हो जल्दी से जल्दी calculation क्या हो सकती सौर्ट में आप कैसे कर सकते हैं, वो हर तरीके आपके साथ मैं डिसकस करूंगा आज की क्लास में, इसलिए आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जलू कर लेना, देखिए, बिना टाइम का बाद स्टार्ट करते हैं हमारे फर्स्ट कोशन, देखिए, कोशन क्या कह रहा है एक बार कुशन को देखिए, फिर मैं आपको करके देखाता हूँ, 11A की फावर फूर, 13B की फावर फूर, 17C की फावर फूर, ये वाली बेल्यू मेरे स्पूछिए, गिवन क्या है, इसमें हिंट छुपी हुई है, इसमें गिवन नहीं, पहला पूर्शन गिवन है, हमेशा याद रखना कभी ये आपको याद रखने की चीज़, कि आपको कभी भी A² प्लस B² C², तो इसका एक मतलब होता है, किया A और B और B और C सबी एककोल है, कैसे है,इककोल है, समझ गए, कैसे है,भी मैं इस सबीकोल हूँ, बन मनने लेता हूँ, बन मनन लिते हैं, चाहो तो 1 मान लो टू मान लो जो आपको मानना भूमाली देखी यहां पर एक ही पावर फूर यहां पर बेक ही पावर फूर यहां पर भी कितनी पावर फूर बन नहीं एक ही पावर फूर पावर फूर पावर फूर सब जगह पावर फूर बन नहीं तो पावर फूर कैंसर लो कि मैं सांदर कोशन है यह आपको लर्न कर लिना है यह आपको याद कर लिना है सबसे इंपोर्टेंट चीज अगर अगर अगला कोशन क्या कह रहा है देखना यह सांदर कोशन देखिए इस कोशन को देखिए एक बार ट्राइ कीजिए आपको से फिर मैं आपको बताता हूँ कि अधि और इद्रोज एबी सी की भुजा एभी और एसी पर बिंद इस प्रकार रहें कि डी बीसी के सामानतर है ठीक है और एडी डी डी इवी करेंश सेवनेशन आइन है यदि सी डी और बी एक दूसरी को एफ पर प्रतिचेद करते हैं तो डी एफ और ची बी एफ का चेद सबसे पहले में बनाता हूं एक ट्राइंगल क्या बनाते हैं सबसे पहले बनाते हैं एक ट्राइंगल कंस्ट्रक्शन समझना एक सांदर कुश्चन नहीं देखना यह बन गए ट्राइंगल है आप फोकर करा समझे ना एक ट्राइंगल एब सी में नाम देती है कि ए इपी उसी नाम देती इपिक आप कहे रहा है कि डी आप और ईय एबी और एसी पर याम बिन दुमाल लेजिए यह और यहां मैं यह यह कैसा है यह यह वाली लाईन पैरलल फाली लाट्र याद राखना यह वाली लाइन इसके पेलिल इतना क्लिए रहे अब आप आगी दिकि distillvo क लेगे आर्यन सेवन यह सैवन यह यह यहां और यह भी कहा पर प्रतिशित कर रही है एप इसे बोल दिया कि यह F है क्या यह F ठीक है यह F होगा आप वो यह कह रहा है कि मुझे आप यह बताए कि D E F और C B E C B F इसका एरिया क्या है C B F ठीक है मतलब मुझे इस टाइंगल का और इस टाइंगल का रेशो चाहिए पहले चाहिए D E F इस वाले को और इस वाले का रेशो निकल सकता है बिल्कुल निकल सकते है कैसे निकल सकते देखना मैंने देखा कि यहां से यहां तक की डिस्टेंस है 7 unit तो यह 7 हो गया फिर मैंने देखा कि यहां से यहां तक की डिस्टेंस है कितनी होगी 7 9 16 यहां से यहां तक की डिस्टेंस 16 तो यह 16 देस हो जाएगा हो जाएगा ठीक है अब आपको इतना के लिए अब आप समझना ये दोनों ट्राइंगल एक्चुली में क्या है ये कॉंग्रोएंट सॉरी सिमिलर रहां देखिए ये एंगल इसके कॉल हो जाएगा हो जाएगा यो क्या वर्टिकली उपर टेंगल ये पेरलर लाइन आ तो अल् इसका स्कुर के खुर के खुर कितना होगा तो इनकी ऐरिया का रीशु कि आ ओगा 49 रीशु का खुर्टिन आ देखिए लिए कॉशिन क्या आपको क्लिया रहा देख लीजिए क्लियर कॉशन है सांधार कोशन था ये इसमें आपको सिमिलरी लगाना थी हम मैं बढ़ता हू मे इस कुशन को करके बताईए इस कुशन को किजिए देखिए एक बार कुशन को पढ़िए क्या कह रहा है देखिए एक कैनबास से 6 एकाई तरिज्जा और 8 एकाई उंचाई एट इसकी क्या है हाइट है तरिज्जा ये इसकी उंचाई तंबू बनाया जाता है इसके लिए कितना कैनबास क्या आवशकता होगी देखिए क्या है रीडियस कितनी दे रहकिए मुझे 6 और के दे रहका है हाइट हाइट दे रहकिए मुझे कितनी 8 तो आप बताई ये ल कितना हैगा एल किया होता है slantite slantite कितनी हो कि 6 6 8 10 ट्रेपलेट होता है 6 8 10 ठीक है यह मेरे पास हाँ है अब मैंने देखा क्या बनना संक्मार का तंबू बनाना है कितने कहीं profk क्या यह करब सरफ सत्य के अलगा है कि अच्या कोवर कर लेख से घुर्दaking कर्व सरपी से रिया है, मैंने देखा कि कर्व सरपी से रिया होता, इसका πाई आर एल, पाई आर एल, कितना हुआ, 60, 60 गुना 22, 6 2 नी 12, 120, 120, 1, 3, 2, 1, 0, 7, 7, 7 से डिवाइट किया, तो मैंने 7 एकम 7, 6, 7, 6, 7, 4, तो 6, 7, 8, 6, 188.something, मतलब option number A, यह मेरा correct हो जाता है, एक बार देख लिजी इस कुशन को, देखी, कोई दिक्कत, simple question था, इसमें, आपको जब भी वो केनबास पूचे की, तंबू को बनाने में कितना कपड़ा लगेगा, हमें इसा लगता है, कितना, उसका कर्व सरपी से जिए, मतलब पाई आर एल, आप से वो पाई आर एल पूचता है, अर बार, देखिए, divisibility का एक सांदर question ये, अगर आप देखोगे, तो divisibility का एक सांदर question पूचा गया था, इसको दीखी एक पाई, ट्राइ कीजिए, आपको तरीके से बताएंगे बिल्कुल, वो तरीका नहीं अपनाएंगे, जो basic रहता है, बिल्कुल, की divide करके पता करते हैं, क्या add करना, आपको तरीका सिखाएंगे, कि आप seconds में answer लापा, वैसे तरीका ये कहता है, की 35 का divide, 35 का divide इसमें देजी आप, 35 का divide, 8-8 में देजीए, कुछ remainder आएगा, उससे 35 का difference लीजिए, उतना add कर देजीए, ये इसकी complete process डिवाइट करके, लेकिन मैं ये बात जानता हूँ, क्या बात जानता हूँ, कि मेरे से ये पूछ रहा है, वो कि 35 से पूरी तरह से विवाजित हो जाए, 35 से, मैंने देखा, 35 से विवाजित होने के लिए, उसे, 5 से और 7 से विवाजित होना चाहिए, 5 से और 7 से complete डिवाजित होना चाहिए, अब आपको एक बात और पता है क्या, अगर कोई संक्या 5 से विवाजित है, या तो उसके end मैं 0 होना चाहिए, या तो उसके end मैं 5 होना चाहिए, आपको पता है ये, कि अगर कोई संक्या 5 से वाजित है तो उसके end में या तो 0 या 5 होना चाहिए अब आपको इतना भी पता है कि number end में अगर 0 और 5 है तभी वो 5 से टीपी जोड़ ले मैं देखा कि यहाँ पर end में 8 है 8 है 8 को मुझे 0 बनाने के लिए 2 एट करना पड़ेगा इत को मुझे 10 बनाने के लिए end में 0 बनाने के लिए 2 है या फिर मैं इसे अगर 5 बनाना चाहिँ तो 8 और 7 पंदरह मुझे 4 जोड़ना पड़ेगा मैं दो जोड़ूंगा तो 0 हो जाएगा अगर मैं 8 और 7 पंदरह जोड़ूंगा तो 5 आएगा में पाइंड में 5 अगरं डोटा हूं तो एंड में 0 आएगा रड़ा oso कंड फांट में पाउच चैनल तो साथ 2 जोड़ूंगा तो जिरो साथ हूँ तो पाँ मुझे चाईए 2 या साथ आना जागे यह नहीं नहीं देखाि यहां पर दो है होगा मदलब यह नमबर मेरा 35 ऊोटिक है इसी तरीकिश है आपको this question करना है इस कोश्चन को देखिए एक बार कि इस कोश्चन को क्या ट्राइ कीजी एक बार किनी दो संख्याओं के अंतर का बर्ग तीन सो चौवी से कितना है किनी दो संख्याओं प्राकर संख्याओं अंदर इसक्वेर 324 एक तो अंडर रूट कितना होगा अठारा मरला ए माइनस भी 18 दे रखा है इतना आपको क्लियर होना चाहिए और दूसरी चीज हो ला है कि उन्सने प्रोड़क्ट दे रहा है उन्सने 144 दे रहा है मतलब 246 का अंतर होता है 18, 24 गुना 6 होता है, 24 गुना 6, 24, 24 में 6 गया तो 8 आ गया, 144 मतलब मैंने संक्या पता करनी कि एक की मान 24 है, बी का मान 6 इतना आ गया मेरे पास, अब भो कह रहा है, इन दोनों संक्याओं के बर्गों का दनात्मक अंतर 24 का स्क्यार 576, 6 का स्क्यार 36, 540 मेरा अंसर आएगा, मतलब की ऑप्शन नमबर भी मेरा करेक्ट हो जाता है, एक बार देखिए, अगर वो नेच्रल नमबर की बात कर रहा है, नेच्रल नमबर, नेच्रल नमबर जब भी वो बात करेगा, तो आप नमबर को गैस कर सकते हो कि कुछ नहीं करना था इसमें, अब आगले कुशन की तरफ बढ़ते हैं, ठीक, इस कुशन को करको बताईए, देखिए, इस कुशन को कीजिए एक बार, बोर्ड मास्का सेंपल कुशन है, किसमें, एक बार, ट्राइ कीजिए से करने की, फिर आपको करके देखा दे, सिम्पल कुशन है, बिलकुल, देखिए, एक सेकेड, एक सेकेंड बेट करना, देखिए, खरके बताते हैं आपको देखना, देखिए, इससे करूँगा, मैं ब्रेक करके, कैसे करेंगे, ब्रेक करके, इससे सॉल्व करेंगे, देखिए, कैसे करना, कुशन को समझेगे, पांच की गात 4 भात, पांच की गात 5, 150, देखिए, 125 कितना होता है, बताई, 125 होता है,五 की गात 3,五 की गात 4, पांच की गात 4 को पांच की गात 4 से डिवाइट करूँगे तो बनाएगा, यहां तक बना अंसर आ गया, और यह माइनेस का अब मैं यहां पहुंच गया, मैंने देखा कि अगर इसका कुणा मैं इसमें करूंगा तो किता आएगा, मैंने देखा बार और दूरी चो भी दो सो चालीस, तो साड़ होता है, तीन सो, यह कितना आगा, तीन सो मैं तीस का बाग दूँगा, तो दस आ जाएगा, यह तस अप्शन नमर भी करेक्ट हो जाता है, एक बार देखिए, कोशन सांदार था बहुत, लेकिन बिल्कुल सिंपल था यह, इसमें कुछ नहीं करना आपको, केवल बॉर्ट मास का सिंपल कोशन था है, इसमें रूर लगाया और आनसा, अब इस कोशन को देखिए, देखिए, इ यदि साइन ए बराबर कॉस भी है, जहां 5X माइनस 25 और ये दोनों नियून कोणा है, मतलब कि छोटे कोणा है, 90 से, ठीक है, तो आप जानते हो, अगर मैं इन दोनों को एड़ कर दूँगा, मतलब ये दोनों एड़ करने पर क्या आएंगे, ये और ये दोनों एड़ करने 25, प्लस 5 by माइनस 25, एक ओल में 90 आया, ठीक है, मैंने देखा कि 25 और 25, 50 में नब बे जोड़ा, तो 140, कितना आया, 140, मतलब 5X प्लस 5 by आ गया, 140, 5 common ले लिया, मैंने 5 कैस में डिवाइड दे दिया, तो कितना आया, 28 डिग्री, 28 डिग्री, 28 डिग्री में नहीं दे रखा, ए एक सेकंड, यह कट गया, यहां पर एक स्टेप गलती हो गई, एक सेकंड रोखना, वो प्लस दे रखा, यह वाला प्लस दे रखा, तो इससे एक कट जाएगा, एक स्प्लस बाइ, 90 में पांच का भाग दोगे, तो कितना आएगा, 18 डिग्री, ऑप्सन नमर सी मेरा करेक्ट ह हो जाता है, आपको यह चीज़ याद रखना है, कि न्यून कॉर्ण इसने क्यों बोला है, इसने न्यून कॉर्ण इसलिए बोला है, मतलब की, एक क्यूट एंगल, इसने इसलिए बोला है, क्योंकि, यह दोनों, यह दोनों कब होते है, जब दोनों 45 डिग्री की होते है, कब तो सम्कित नौगा 90 को आपको यह चीज़ याद रखना है और इसी कंडिशन में यह रहते हैं दोनो क्लियर अगले कोशन की तरफ बढ़ते हैं तो देखिए अगले कोश्चन को देखिए इस question को देखिए time and barka, सान ow फुटीन है यह भी यह देखिए इस question को एक बए निकिखे करके बताते हैं आपको A और B किसी कार को 10 दिनों में 12 दिनों में पूरा कर सकते हैं 16 दिनों में तो A अकेले इस कार को कितने दिनों पूरा करेश है देखना A पलस B B plus C कितने दुनों में करते हैं? 12 दिनों में C plus A कितने दुनों में करेंगे? C plus A कितने दुनों पूरा करेंगे? 6 दिनों में तो आप पता ही टुटल बर कसाट रहा होगा LCM ले लिए होँने 10 12 6 का इसकी efficiency कितनी आएगी? 10 Divided यह तो 6 है इसकी कितनी आई की बारा पाट साड़ disgatti किस अधिकयों ए बी प्लस बीजी प्लस इ ए किसा मुझे एक फोकस करना mieć effe density मुझे क्या करूंगा में कहींking कर दूंगा मतलब की मतलब की 5 माइनस करते कितना आया पांच दसमलब 5 बस आपको इस पांच दसमलब 5 से साट काट लिना है साट में भाग दीजिए पांच दसमलब 5 एक सोबीस बटे में 11 ऑप्शन नमबर सी में रखरेक्ट हो जाता है फिमस पैटन है एससी में हर बार पूछा जाता है इस टाइप का पैटन किसी ना किसी सेप्ट में आपको यह पैटन जरूर देखने को मिलेगा दो परसन जब एक साथ काम करते हैं ए प्लस बी ने किया बी एक लिए प्लस बी प्लस माइनस करो बना पांच वह से पांच मानिस कि to five तस मलब पांच आ गया पांच का वागत यह मैंने 60 में, अब कैसे, कैसे solve किया है, मैंने इसे, गौर से देखो, इसे double कर लो, 62, 125, 5, 5 गुना, तो 11 आ गया, clear, simple था ये, हाँ, अब इस question को देखते हैं, जब पूछ रहा है, देखिए, अगर आप set को देख रहा है, तो आपने ये भी देखा हुआ, कि ये question भी repeated है, मनलब कुछ fix type के question है, ये आपको हर set में देखने को बढ़ते है, एक ceiling फेंगा अंकित मुद, मनलब ये market price है, इस पर 5% का discounted है, 40% का profit होता है, तो CP बताना है मुझे, अब आपको मैं बता चुका हूँ क्या, CP से, CP से MP का ratio क्या होता है, CP MP ratio होता है, 100 minus का D%, 100 minus का D%, 100 plus का P%, इतना होता है, CP बताई कितना है, CP है 4200 रुपे, CP है 4200, एक second, MP दे रखाए 2400, MP कितना दे रखाए 2400, CP कितना है, ये पता करना है, 100 plus P, मतलब 104, 100 minus D, 100 मैं से 5 गया, तो 85, इतना आगया, ठीकिए, अब आप देखी, मैं से solve कर रहा हूँ, CP equal 85, बते में 114, गुणा में 4200, solve कीजी एक बार से, देखी, कैसे होगा, साथ एकम साथ, किससे कटेगा, एक second, 14% profit, CP 100 plus P, MP होता है, 100 minus D, 85, मार्केटपैस 2200, ये कतना है, 85, ये कट गया, ठीक है, 24, 42, साथ एकम साथ, चार से नहीं कटेगा, ये 2 से कट जाएगा, इसे 2 से काट ले देए, एक बार, 2 से काट ले देए, 25, 10, 27, 14, दो से काटा, 21, आभी भी आंसर ले जाएगा, इसका, तो 19 से कट रहा, ये 85 से कट रहा है, 17, 25, एक सेकेंड इसमें कहीं गलती होई है, एक सेकेंड, एक माइनर से मिस्टेक है, क्या, ये 95 है, कितना आईए, 95, ये 95 है, तो ये भी 95 होगा, देखें, 95 होगा, 19, 95, 95, पांच, और ये 3, तीन से काटा, 21 को 700 आगया, 700 कुणा पांच करोगे, कितना आएगा, 35, 75, 35, ऑप्शन नमर्डी मेरा करेक्ट हो जाता है, ठीक, एक बार आपको फिर से करके बताते हैं, देखें, क्या हो रहा है, देखें, एक बार फिर से देखतें, CP अपॉन में, CP कितना था, ये मुझसे पूचा है, क्या पूचा है, CP पूचा है, market price था, 42, market price दे रहा है, 42, ये आया, 95, ये आया, कितना, 114, निस पांच, 95, पिंचानवे, 19, चक्का 114, ठीक है, ये और आए, 67, 42, कितने गुना हो रहा है, 700 गुना, 700 गुना, इसका 700 गुना कर दीजिए, इसका 700 गुना कर दीजिए, कितना आएगा, 7500, 3500, चलियर है, आप ऐसे भी कर सकती है, ये डिजिट की वज़े से गलत हो रहा था बस, एक बार देखिए कुशन को समझे, कोई दिक्कत आपको कोई परिशानी, चीक, अगले कुशन की तरफ बढ़ते हैं, देखिए, ये है सबसे सिंपल कुशन, पढ़िए इसमें क्या कह रहा है, आपको इसमें गलत आइडेंटिटी बताना है, फॉल्स स्टेट्मेंट, देखिए, मुझे पता है कि साइने, एक कॉल 10 इंटू को से होता, क्योंकि 10 A को मैं साइने पॉन कॉसे लेख सकता हूं, कॉसे से कॉसे काट तो मुझे साइने आगा, तो ये वाला तो सही है, ये तो आइडेंटिटी सही है, कॉसे स्कूर A माइनस बन, प्रेट और आप्षिन यह गलत फॉर्मूला बाँकि यह सारे साही है सारी प्रूब आइडेटीटी यह अब इस कोश्ट को करके बताई हूँ यह है मेरा अल्टर्नेट इंटीरियर एंगल त्योरम कौन सी एंगल बाइसेक्ट अब इंटीरियर एंगल कैसे बाइसेक्ट होता है यह आपको बताना है देखिए मैं आपको पता दूँ हूँ एक्स बाइजेट एक ट्राइंगल है जिसका एक बाइसेक्टर है क्या एंगल बाइसेक्टर कहां पर मिलता है इस पॉइंट पर मिलता है इस पॉइंट को क्या बुला है Q, Y, Z पर एक ऐसा बिंदू है Y, Q और Q, Z Y, Q और Q, Z कितना दे रखा है Y, Q, Q, Z का अनुपाद पूछा है X, Y, 4 दे रखा है X, Z कितना दे रखा है उसने 5 दे रखा है देखिए अगर आपको एक थियोरम पता हो क्या अगर ये Angle by sector है तो इन दोनों का जरूश है इन दोनों का जरूश है वो सीम रिशूस का वरूता 4 अनुपाद 5 अगर ये 4 अनुपाद 5 में तो यहां से यहां तक भी 4 अनुपाद 5 ही होगा मतलब की option मेरा D correct हो जाता है देखिए एक जी question को एक बार चिक अब मैं देखता हूँ मेरे अगले question को train वाला question है time speed distance पर ये वाला pattern पूचाए इसमें देखिए एक बार कोसिस कीजिए करने की से देखिए question क्या कहला समझीए एक train 70 की speed से जल रही है और समान देशा में ये को train चल रही है 34 की speed से दूसरे train को 25 से केंड़ पार करती है तो दोनों trainों की से लंबाई गयात कीजिए मतलब मेरे से पूचा है L1 प्लस L2 distance ये क्या total distance total speed speed कितनी होगी relative speed कितनी होती है जब same direction में जाती है तो दोनों का difference लेती है दोनों का difference मतलब 36 किलोमीटर पर हार कितनी टाइम में पार कर लेती है मैंने देखा सर्थ 25 सेकेंड में लेकिन दिक्कत ये है एक किलोमीटर पर हार मैं से मुझे मीटर पर सेकेंड में बदलना है तो क्या करूँगा 36 में 5 बटे 18 गोणा कर लीजी 18 गोणा कर लीजी मतलब दोनों 250 साइए 250 दोनों ट्रेनों की लेंद का समय 250 मीटर चीज़ अब आपको पताईए क्या इसमें कौन से लागा distance equal speed into time speed इनकी relative होगी distance होगी distance जब ट्रेन एक दूसरी को पार करती तो उनकी दोरा चली गई दूरी उन दोनों ट्रेनों के sum के एक कौल रहती है कि उनकी लेंद कितनी है clear और time उसमें दे रखा है एक बार देखिए कुशन को देखिए अगले कुशन को देखते हैं अब हम हाँ इस कुशन को देखे इसको देखाते है देखिए क्या कह रहा है समझना एक निर्वाचान छेतर की निर्वाचक स्थनावावली में सामिल को लोग 85% ने चुनाब की दोरा अपने मत डाले ठीक है 100% लोग थे उसमें बंदे 85% ऐसे थे जिनोंने बोट डाले अपने ठीक है इसके भी 10% गटा दो 10% देखो इसका 10% 8.5 होता इसका 10% 8.5 होता 8.5 इसमें से माइनस कर दीजी 8.5 मतलब 9 माइनस कर लेता हूँ 9 माइनस करूंगा तो 5 होचा 76.5 आजाएगा 76.5 परसा है ये वो लोग हैं जो बैलेट वोट है जो मानने वोट है वो ठीक है यदि मतदाता मैं 3 लाग कितने 3 लाग लोग सामेर होते तो धरम को 1 लाग 37,000 बैलेट मत पराप्त हुए तो धरम में बैलेट मतलों की कुल संख्या के कितनी परसेंट पराप्त की देखे अगर 100 लोग बोट डालते हैं अगर 100 लोग बोट डालते हैं तो 46.25 परसेंट लोग ऐसे हैं जो बैलेट बोट है इन लोगों के बोट को बैलेट करार दिया जाता है ठीक है मैंने देखा बोट तोटल थे 3 लाग तोटल कतंए दे 3 लाग मेरे 3 लाग 3 लाग बोट अगर मैं इसका 16.5% निकाल लूँ कितना 16.5% निकाल लूँ तो मुझे पता चल जाएगा कि टूटल बैलेड वोट कितने थे मैं निकाल लूँगा बैलेड वोट कितने मैंने देखा कितनी बैलेड वोट कितने तेरा चल् consultant के तेरा बै milligram के। अंगल संग्या कितने प्रसंट प्राफट के। मैंने देखा कितने प्राइब अंगे मैं अगल एक पॉइंट और एक पॉइंट को अडा दू तो एक 0,80 में परसैंटेज होगा तो टू,uko और जुदू, अटे diret बचा harden थैन सो ten sot 55, more than कितना बचा? 300 और 765 अब वो यह पूछ रहा है आप तो यह बताईए मुझे इतना आ गया लेकिन जो 13,772 जीरों हैं यह कितना परसंट है यह इतने बैलेट वोट थे और यह उसे मिले यह जितने उसे मिले ना वो बैलेट वोट का कितना परसंट है यह उसे निकालना मैं ने और जलाए सार 20-0 से 20-0 कट किया इन 20-0 को काट ने नहीं नहीं 97erg Ab 가능 3 15 सकता ही आखाना अपाँंद Do go in ने टो पष्ट न एकान है नोपाँच पैता है नोट बतर चेड़ 2 15 17 ते यह क्या वन 17 5 580 उपर आया 3 नीचे आया 5 तीन मटब 5 कितना होता है 60 परसेंट आपको पता है मतलब बंदे को जो बोट मिले न वो बैलेट बोट के 60 परसेंट थे इसका मतलब यह कितना थे जो से बोट मिले उसका 60 परसेंट है वह किसी ने गलत बोट डाल दिया हूँआ किसी का वहत रिजन रहे होंगे तो वह 10% आता दी यह कि 8.5 होता है इसका 85 का 10 परसेंट निकाल लोग तो 8.5 होता है अब मैंने देखा इतना आ गया तो इस मेंसे जो वोट मिले हैं वो कितने परसेंट है तो परसेंट नकाल लेगे लिए कुछ उपर कुछ नीचे रखता है इंटू मेंडेट करते हैं मैंने निखाला तीन बटा पांच तीन बटा पांच मतलब 60% है बहुत सांधर कोशन था ही मिलती है हमारी नए सेट में नए कोशन के साथ में नए कॉंसेप्ट के साथ ठीक